अकाउंटेबल, लोगों की सुनना, रिस्पॉन्सिव, उनको रिस्पॉन्स करना, being responsible. I know paper में क्या आ रहा है एंड I know paper में लिखना कैसे है, पार्लियामेंट में कैसे एक बिल लॉ बनता है, कैसे पास होता है, कैसे प्रेसिडेंट, कैसे प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट होता है, कितने लंबे लंबे प्रोसेसेस हैं कि अगर आपको बनाया गया है लोगों के लिए तो आपको लोगों को you know grateful होना पड़ेगा लोगों के लिए। हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का science and fun 9 10th 11th के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। My name is Reema Ghai और SST educator on the platform of science and fun. तो अकॉर्डिंग टू my strategy हमें 30 अक्टूबर तक खत्म करनी है civics एंड इकोनॉमिक्स पूरी। तो उसी के साथ आज 30 अक्टूबर को मैं लेके आ गई हूं आपके लिए outcomes of democracy का वन शॉट वीडियो। अब इस वीडियो में हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं, ये चैप्टर ज्यादा बड़ा नहीं है, इसीलिए इस पूरे चैप्टर को कवर करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको इसके ऐसे 11 क्वेश्चंस दूंगी जिसके बाहर आपके बोर्ड एग्जाम में एक भी सवाल नहीं आएगा। I guarantee, एक भी सवाल इससे बाहर नहीं आएगा। लास्ट में वो 11 सवाल करेंगे। साथ ही साथ क्योंकि ये चैप्टर छोटा है तो क्यों ना हम सब कुछ कवर कर लें, तो इसके पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस भी हम साथ साथ डिस्कस करने वाले हैं। ये पहली बार मैं civics के चैप्टर के बीच में करूंगी, साथ साथ करूंगी, I mean otherwise हम बाद में एक सेशन लेते हैं, बट, uh, क्योंकि ये चैप्टर ही छोटा है तो हम इतनी जल्दी क्यों ही निपटाएं इस चैप्टर को पूरा, इसके, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस को भी हम डिस्कस करेंगे। तो are you guys ready? शुरू करें फिर भैया। Outcomes of democracy. Outcomes of democracy का मतलब होता है बच्चों रिजल्ट्स ऑफ डेमोक्रेसी, यानी कि हमारे यहाँ जो डेमोक्रेसी परफॉर्म की जाती है, फॉलो की जाती है, उसके क्या रिजल्ट्स हैं, कैसी है हमारी डेमोक्रेसी, क्या क्या इसके फीचर्स हैं, एक एक फीचर के ऊपर नोट लिखना आ सकता है। इस चैप्टर में से मोस्टली क्वेश्चन बनता है 3 से 5 नंबर का, मोस्टली 5 नंबर का, और आता है statement based, particular inverted commas में स्टेटमेंट होगी and elaborate, comment, briefly explain, etcetera etcetera आ जाएगा, जस्टिफाई, ये सब चीजें आती हैं इस चैप्टर में से। तो चलो भाई एक एक करके पहले तो इसकी टर्म्स की बात कर लेते हैं जो हमें समझनी भी चाहिए कि what is the major difference between a dictatorship, a democracy and a monarchy. तो बच्चों डिक्टेटरशिप का मतलब क्या होता है? एक ऐसा राजा, एक ऐसा डिक्टेटर जो अपने दम पे बना है, यानी कि उसके पापा, उसके दादा या उसके घराने से कोई भी उस फील्ड में नहीं था, कहीं का किंग नहीं था, और वो खुद वहां आके उसका लीडर बना उस पर्टिकुलर जगह का। फॉर एग्जाम्पल नाजिज्म में आपने हिटलर पढ़े हैं, हिटलर जी के बारे में, हिटलर वॉज अ डिक्टेटर।
फॉर एग्जाम्पल बॉलीवुड में किंग खान, शाहरुख खान कह सकते हो इज अ डिक्टेटर, क्योंकि वो अपने दम पे बने हैं, उनका फैमिली का कोई भी और इंसान इस पर्टिकुलर फील्ड में नहीं था। वो अपने दम पे आए, उनने सीरियल्स किए, उन्होंने विलन की तरह काम किया और फिर इतना प्यारा रोमांटिक हीरो बने वो कि आज भी मेरा पर्सनल क्रश है वो। बहुत ही अपना नाम कमा लिया उनने अपने दम पे। लेकिन वहीं अगर आप बात करो रणबीर कपूर की, Ranveer Singh is also a dictator you can say, उनका भी कोई नहीं है। आ, आप बात करो रणबीर कपूर की, अभिषेक बच्चन की, इनके फादर थे, राइट, इनकी मदर भी थी। तो यहाँ पे ये लोग मोनार्की हैं, इन्होंने एक एक गद्दी एक्वायर करी है, वो होते हैं monarchy. And democracy is a place where we people choose our representative for the people, by the people, of the people is what democracy means. So basically democ यहाँ पे ये उल्टा लिख दिया था, I am sorry, मैं भूल भी गई इसको ठीक करना। ये डेमोक्रेसी की परिभाषा है बच्चों कि democracy is a government of the people, by the people and for the people. और ये डिक्टेटरशिप की है कि ये एक ऑटोक्रेटिक रूल होता है, form of absolute rule by leadership, unrestricted by law, constitution और अदर सोशल पॉलिटिकल फैक्टर्स। कोई इसको रोक नहीं सकता है। ये अपना आए, हुक्म जताया और चले गए। So this is what democracy and dictatorship means. Okay बच्चों, चलिए, how do we assess democracy's outcomes, पहले इसके बारे में पढ़ते हैं, फिर इसी की टॉपिक में ये पिक्चर दी हुई है, इसको हम डिस्कस करेंगे। तो कह रहे हैं कि कैसे हम डेमोक्रेसी के आउटकम को असेस करेंगे, देखेंगे। तो बेटा जी, the expected and actual outcome of a democracy can be assessed by quality of government, कि वहाँ की सरकार कैसी है, इकोनॉमिक वेलबींग इनइक्वालिटी, यानी कि पैसों के मामले में इनइक्वालिटी है कि नहीं, सोशल डिफरेंसेस है कि नहीं, फ्रीडम और डिग्निटी लोगों को दी हुई है या नहीं। तो एक डेमोक्रेसी कैसी है, एक टीचर कैसा है कि भैया उसका पढ़ाया हुआ समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा, वो लोगों के साथ, बच्चों के साथ बॉन्ड बनाता है कि नहीं बनाता, वो बच्चों को रोक के रखता है कि नहीं रखता, ये उसके फीचर्स हैं। ऐसे ही डेमोक्रेसी के फीचर्स हैं कि वो कैसा अपने लोगों के साथ है, कैसे लोग हैं, पोवर्टी ज़्यादा है, कैसा वो फील कर रहे हैं, क्या आउटकम्स हैं। ये पिक्चर अभी इसके आगे और भी है, ये पिक्चर क्या दिखाती है बच्चों कि डेमोक्रेसी को हर चीज से डील करना पड़ता है, यानी कि लोग जो चाह रहे हैं, लोग जो मांग रहे हैं, उनको हर एक लोगों की राय को सुनना पड़ता है, क्योंकि again it is of the people, by the people and for the people. Democracy का सोल है पीपल, और अगर वो उनकी नहीं सुनेंगे तो डेमोक्रेसी किसी भी काम की नहीं रह जाएगी। तो दिस कार्टून इज डिपिक्टिंग कि democracy is all about coping with multiple pressures and accommodating diverse demands, because in democracy the leader has to listen all the things about people and by the people. सब कुछ सुनना पड़ता है, सब कुछ। To get a separate state, protest चल रहा है, स्टूडेंट की डिमांड है, बॉर्डर पे डिस्प्यूट चल रहा है, कुछ भी मल्टीपल मल्टीपल प्रॉब्लम्स उनको सुननी पड़ती है। ठीक है मेरे बच्चों। So how are democratic government better than any other form of government? We always use a word better and not the best form of government, because बेटा बेस्ट कुछ नहीं होता है, राइट? बेस्ट मीन्स उसमें कोई कमी ना होना, और कमियां तो बेटा हम इंसानों में, जानवरों में, खुद भगवान में भी होंगी कि नहीं, कुछ गलतियां उन्होंने भी की होंगी, तो बेस्ट तो नहीं हो सकता कोई। बट बाकी सारी फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट यानी कि डिक्टेटरशिप, मोनार्की, सभी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से democracy is the better one. It is the better one. कैसे बेटर है? Democracy is always preferable and superior, थोड़ी ऊपर मानी जाती है बाकी सारी फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट से। ऐसा क्यों? क्योंकि भैया डेमोक्रेसी इक्वालिटी देती है। ये आपकी NCERT है पूरी, NCERT में बुलेट पॉइंट्स हैं पूरे के पूरे। ये ये लोगों की डिग्निटी बढ़ाती है, सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ाती है, ये इम्प्रूव करती है क्वालिटी ऑफ डिसीजन मेकिंग, ये एक ऐसा मेथड प्रोवाइड करती है जिससे अगर कोई भी समाज में कंफ्लिक्ट हो जाए उसको सॉल्व किया जा सके। Democracy provides an accountable, responsive and legitimate government. Accountable लोगों की सुनना, रिस्पॉन्सिव उनको रिस्पॉन्स करना, being responsible, legitimate people's own government, लोगों की अपनी सरकार। इस चैप्टर के ये तीन टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं एंड फाइव मार्कर क्वेश्चंस भी बनाते हैं इससे। Is the democratic government efficient? Is it effective? क्या हमारी डेमोक्रेसी, देखिए मैंने आपके लिए बहुत इजी कर दिया है, ऐसे ही सवाल बनते हैं। आगे जब ये सवाल आएंगे मैं उसके आंसर्स डिस्कस नहीं करूंगी, मैं सिर्फ आपको बताऊंगी कैसा क्वेश्चन आएगा। मैं यही बोलूंगी कि देखो मैंने ये डिस्कस किया था, ये डिस्कस किया था, क्योंकि यहाँ मैं आपको सारा इन पॉइंट्स एक्सप्लेन कर रही हूँ, not at all in paragraph form. मैंने आपकी NCERT के पैराग्राफ्स को पॉइंटर्स में कन्वर्ट कर दिया है, सो that जैसे आंसर्स हमें बोर्ड में एक्सपेक्टेडली लिखने होते हैं वैसे ही आप उसको पढ़ें भी। मेरा मेन मोटिव यही है मेरे बच्चों, क्योंकि मेरी यूएसपी ही यही है। I know paper में क्या आ रहा है एंड I know paper में लिखना कैसे है।
This is the USP of studying with me. I can guarantee you the questions that are coming in your exam. Link है मेरा, ऐसे अंदर से यू नो आती है कि भैया ये क्वेश्चन आ सकता है। इंट्यूशन, 12-15 साल का experience, I am teaching, uh, since 2013, 10 years का, uh, एक्सपीरियंस है। उसी एक्सपीरियंस से आई एम टेलिंग यू क्या क्या कैसे कैसे आ सकता है। और अभी तो मैं बता भी नहीं रही हूँ क्योंकि अभी तो प्री बोर्ड्स के लिए पढ़ रहे हैं। बोर्ड्स के लिए तो मैं आपको पूरा एक सैम्पल पेपर ऐसे कराया करूंगी जो आपके एग्जाम में आना ही आना है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर पहली बार आए हो तो, और पुराने लाइव स्ट्रीम्स के जाके कमेंट्स पढ़ लो, तुम्हें पता चल जाएगा कि बात सच्ची है कि झूठी है। चलिए, imagine that other forms of government may take decisions very fast. Of course, dictatorship है, आए डिसीजन लिया चले गए। मोनार्की है, आए डिसीजन लिया चले गए। But it may take decisions that are not accepted by the people. Of course, मैं आई, मैंने बोला बच्चों ऑफलाइन में तुम्हारा कल टेस्ट है। अरे भाई बच्चे अवेलेबल हैं या नहीं है, उनकी कोई और क्लास तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। मैंने नहीं पूछा लोग उसको एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे, मैंने नहीं देखा, मैंने सिर्फ आके ऑर्डर कर दिया। Democracy is based on the idea of deliberation and negotiation. देखिए डेलिब्रेशन का मतलब होता है तर्क वितर्क करना। I don't know Hindi सही है कि नहीं है, बट आई थिंक सही है। तर्क वितर्क करना, नेगोशिएट करना। Some delay is bound to take place. हमने 9th क्लास में वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशन में पूरे पूरे प्रोसेसेस पढ़े हैं। पार्लियामेंट में कैसे एक बिल लॉ बनता है, कैसे पास होता है, कैसे प्रेसिडेंट, कैसे प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट होता है, कितने लंबे लंबे प्रोसेसेस हैं। तो बेटा जी डिले तो होगा क्योंकि इसमें डेलिबरेशन और नेगोशिएशन है काफी ज्यादा। इन कंट्रास्ट ये भी एक क्वेश्चन बनता है, एक्सप्लेनेशन इज दिस ओनली। आप देखो ना एक एक स्लाइड से दो दो तीन तीन क्वेश्चन बन के आते हैं। एक क्वेश्चन ऊपर लिखा है, एक क्वेश्चन यहाँ से बन गया, आंसर वही है। तो क्वेश्चन के आंसर सिमिलर है इस चैप्टर के, क्वेश्चन के फॉर्म्स बहुत ज्यादा है। In contrast the democratic government will take more time. Of course democratic government में ज्यादा टाइम लगेगा प्रोसीजर्स फॉलो करने में या, अ, डिसीजन तक आने के लिए, तो ज्यादा समय लेगी हमारी डेमोक्रेसी की सरकार। तो बच्चों क्वेश्चन आता है, can you think of what and how the government knows about you and your family. ये देखिए, what if knows about you, सरकार को कैसे पता है ये सब? ये कह रहा है ये कार्टून। कहते हैं 10 साल हो गए the government conduct census, right? Census conduct किया जाता है किसके द्वारा? एनएसएसओ के द्वारा, नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जिससे सारा डेटा कलेक्ट किया जाता है एंड गवर्नमेंट को पब्लिक के बारे में पता होता है। लेकिन यहां से जब ये देखना चाह रहे हैं, इन्हें ढंग से गवर्नमेंट के बारे में पता नहीं होता है, राइट? थोड़ा कम पता होता है। Transparency is the subject, is the element of democracy, but इतनी भी मेंटेन नहीं की जाती है। This is what this cartoon is depicting. Now, but because has it has followed procedures, इसका डिसीजन थोड़ा सा एक्सेप्टेबल होगा लोगों के लिए एंड मोर इफेक्टिव भी होगा। बेटा जी, जितना ज़्यादा मैं आपसे डिस्कस करूंगी, मेरे बच्चा आपको कोई क्लास तो नहीं है, मेरे बच्चा आप प्रिपेयर्ड होना, तो चलो अब हम टेस्ट रख लेते हैं, तो उतना एक फिल्टर्ड डिसीजन आएगा। So the cost of time that democracy pays is perhaps worth it. तो इसीलिए जितना भी समय हम डेमोक्रेसी में लगाते हैं, इन्वॉल्व करते हैं, वो वर्थ है, इट इज वर्थ इट। इतना तो बनता है, राइट? इतना तो बनता है। So what is accountability? What is legitimacy? What is transparency? What are these three terms means? आइए देखते हैं। So accountable government is answerable to its citizens. ये इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कोई भी डिसीजन अगर लिया जाएगा वो लोगों के बिहाफ पे लिया जाएगा। इसीलिए हमारी डेमोक्रेसी को बच्चों रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी भी कहा जाता है। देखिए मैं दो दो मिनट तो हट रही हूँ ताकि यू कैन टेक स्क्रीनशॉट्स। फिर मेरे को बहुत शिकायत आती है कि मैम आप हटते नहीं हो, लेकिन मेरे बच्चों ये पीपीटी आपको ऐप पे मिल जाएगी, science and fun की फ्री क्लासेस नाम का कॉलम है उसमें। And I am very happy to announce that our app has completed 2 lakh downloads today. 200K downloads has been done. All thanks to you, my bacha party. I love you all. And, uh, बस science and fun की जिसने भी नहीं की है, पहली बार अगर आप मेरा लेक्चर देख रहे हैं तो science and fun की पीपीटी आपको डाउनलोड अगर करनी है तो आप science and fun की ऐप पे जाइए, जो कि ऐप स्टोर और प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। वहाँ से आप ये पीपीटी डाउनलोड कर सकते हैं। और वहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं, टेस्ट है, असाइनमेंट्स हैं, साथ ही साथ हमारे चैनल पे अभी वर्ल्ड कप सीरीज चल रही है, उसके लिए भी हम मिलते हैं आज रात को। मेरा और ashu sir का मैच होने वाला है और मुझे आप बच्चों की बहुत ज़रूरत है, तो उसके लिए भी आपको आना है। हाँ चलिए, legitimate government. Legitimate government is a government under which law and action of the government are revealed to the people and government function in a transparent manner. क्योंकि अगर सिंपल भाषा में कहें तो democracy, democracy is people's own government. ये अपनी ही सरकार है मेरे बच्चों। Transparency, a citizen who wants to know if a decision was taken through the correct procedure, वो देख सकते हैं। हमारे पास पूरा अधिकार है बच्चों ये जानने का कि सरकार ने ये पर्टिकुलर डिसीजन क्यों और किस प्रोसीजर को फॉलो करके लिया है। तो ट्रांसपेरेंट है, ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करके रखती है। Now how does democracy produce an accountable, responsive and legitimate government? Question आ जाता है ये वाला। So democracy produces accountable, responsive and legitimate government क्योंकि democratic government is responsible to the people. Of course it's the responsibility of the government कि अगर आपको बनाया गया है लोगों के लिए तो आपको लोगों को you know grateful होना पड़ेगा लोगों के लिए। Now it cares about the opinions, need and expectations of people. लोग क्या चाह रहे हैं उसके लिए ये बहुत ज़्यादा अटेंटिव रहते हैं। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में people have the right to choose their leaders और उनके ऊपर कंट्रोल भी रख सकते हैं। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में citizens are able to participate in decision making through votes and all. And democracy produce करती है एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट क्योंकि ये हर चार से पाँच साल बाद लोगों को एक बार और मौका देती है कि वो अपने लीडर को चेंज कर सकते हैं बाय सीक्रेट बैलेट यानी कि polling system. Now the majority party forms government जो कि काम करेगी अगेन हमारे संविधान और लोगों के हिसाब से। ठीक है बच्चों, तो बताना है आपको अब अगली स्लाइड में कि how do democratic government ensures transparency. अभी ट्रांसपेरेंसी कैसे आती है भैया लोगों के लिए? तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट मेक श्योर कि डिसीजन मेकिंग जो भी लिया जाएगा वो प्रॉपर नॉर्म्स एंड प्रोसीजर्स को फॉलो करके लिया जाएगा। सेकंड, उनको ये अधिकार है कि लोगों को इन्वॉल्व करना है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन डिसीजन मेकिंग। तीसरा, लोग एग्जामाइन कर सकते हैं, प्रोसीजर में करेक्टनेस लेके आ सकते हैं। चौथा, they are accountable to the people, that is they are responsible to the people and they have the right to change the government in general elections. For example, इस बार आपने एक लीडर को बना भी दिया और आपका वो लीडर धोखाबाजी करने लगा आपके साथ, आपकी ना सुनने लगा, तो you have the right to change them in the next general elections. They provide people with power to demand answers from their representatives and reduce the chances of corruption. ये तो सिर्फ किताबी भाषा है बेटा कि करप्शन रिड्यूस कर सकती है, बट ऐसा नहीं होता है। ट्रांसपेरेंसी लाके uh, कह रहे हैं करप्शन रिड्यूस कर सकती है, but India is the most corruptive country I can say. बहुत ज़्यादा करप्शन है हमारे यहाँ, बट आप लिखेंगे नहीं ऑब्वियसली क्योंकि हमारी किताब के हिसाब से हमें चलना होगा। ठीक है मेरे बच्चों, क्लियर है इतना आप लोगों को? बिल्कुल चैप्टर बहुत ही आसान है, बहुत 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 आसान है। आंसर की फॉर्मेशन आप बना के भी कर सकते हैं। कुछ डाउट है तो पूछ लीजिए आप लोग।
आगे पांच एमसीक्यूज आएंगे जो आपके होमवर्क में होंगे, जो आप कमेंट सेक्शन में मेरे सामने करेंगे। चलिए फैक्टर्स बताइए जो डेटर, oh, सॉरी, इकोनॉमिक आउटकम्स की बात करते हैं। इकोनॉमिक मतलब पैसा, पैसा हर चीज में आता है, चाहे वो पॉलिटिकल हो चाहे वो कोई भी हो, पैसा तो हर चीज में आएगा ही आएगा। ओके ओके मेरा बच्चा, economic growth, development, reduction of poverty and inequality, ये कुछ प्रोमिनेंट इकोनॉमिक आउटकम्स हैं। पॉवर्टी कैसी है, एक, अ, यू नो पैसा डिस्ट्रीब्यूटेड कैसे है, कैसे इन फैक्ट मतलब क्या फैक्टर्स हैं जो इकोनॉमिक ग्रोथ को दर्शाते हैं, पॉपुलेशन साइज क्या है, रिसोर्सेज कितने अवेलेबल हैं, बाकी कंट्रीज के साथ हमारा क्या रिलेशन है, ग्लोबली किस लेवल पे हम, अ, रहते हैं यानी कि लैंड करते हैं, ज्योग्राफिकल पोजीशन क्या है हमारी, और हमारी सरकार की इकोनॉमिक पॉलिसीज क्या है, क्या-क्या इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं। So economic growth and development, economy की ग्रोथ होगी तो obviously it will result in the development of the nation. तो economic development depends on several factors, जैसे कि स-, वही सारी बातें लिखी हुई हैं जो अभी पीछे हमने पढ़ी। Now however the different in the rates of economic development, मेरा बच्चा क्या आप मुझे एक कमेंट में बात बताएंगे? कमेंट्स में आप मुझे एक बात बताइए, कमेंट्स में बताइएगा, लाइव चैट में नहीं, कि हु, टाइम स्टैम्प डाल दीजिएगा, हु इज मोर पावरफुल, मतलब कि डेवलपमेंट कहाँ जल्दी होगी, डिक्टेटरशिप में या डेमोक्रेसी में? डेवलपमेंट, अ-, अभी देखो डेवलपमेंट आपने इकोनॉमिक्स का पूरा चैप्टर पढ़ा हुआ है, है ना, डेवलपमेंट कहाँ पे जल्दी होगी ये मुझे बताइए, बताइए। तो मोस्टली बच्चे are writing in democracy, but the answer is dictatorship. देखिए दोनों में डेवलपमेंट का growth rate is negligible, but is actually negligible, but dictatorship wins the race with the minimal, uh, difference, but it wins the race because यहाँ पे डिसीजन बहुत फास्ट लिए जाते हैं, इसलिए। So however, the difference in the rates of economic development between the developed countries and the dictatorships and the democracy is negligible, but overall we cannot say democracy is a guarantee of economic development. But we can expect democracy dictatorship से पीछे ना रह जाए, बराबरी की टक्कर तो एटलीस्ट दे ही दे। ठीक है बच्चों, अब ये क्या आती है, ये एक ऐसी इमेज आती है जिसके अंदर ये लिखा हुआ है, ये दर्शाया हुआ है कि हट्टा कट्टा नौजवान, यानी कि ये रिचर सेक्शन है, इनके पास ज्यादा पावर है, एंड, uh, ये बीच में मिडिल क्लास पीपल हैं जो बहुत पतले से हैं, और ये लास्ट में पुअर सेक्शन है जो और गरीब है। और इन पावर टर्म में बताया हुआ ये, ये आपको ऐसे बॉडी बिल्डिंग नहीं दिखा रहे हैं। ओ भाई स्क्रीनशॉट मत ले लेना तुम मेरा ऐसे, ये आपको बॉडी बिल्डिंग नहीं दिखा रहे हैं, दे आर जस्ट टेलिंग कि upper body is the richer section जो मोर पावरफुल है, middle body is the middle section जिनको थोड़ी पावर्स कम है, and poor section is the lower, uh, body जिसकी पावर और कम है।
Now democracy reduces economic inequality and poverty. तो क्या करती है डेमोक्रेसी? इकोनॉमिक इनइक्वालिटी को कम करती है और पॉवर्टी को भी कम करती है, गरीबी को भी कम करती है। So democracies have growing economic inequalities. A small number of ultra rich enjoy a lion's share of wealth and those at the bottom, जो मैंने पीछे आपको बताया इमेज में, have very little depend upon and find it very difficult for their basic needs of life, जैसे कि फूड, क्लोथिंग, शेल्टर भी पूरा नहीं कर पाते हैं वो नीचे के लोग। Democratically elected governments address the question of poverty by making various welfare schemes, जो हमने poverty alleviation programs के बारे में क्लास 9th में भी पढ़ा है, मनरेगा, NFWP, PMRY, REGP. Democracies not only make welfare schemes but also give reservations also for socially and economically backward people, जो अगस्त 13 को दी गई 1980 में, in jobs, elections and educational institutions. Four ways in which democracies have been able to reduce inequality and poverty. किस तरीके से democracy successful रही political inequality, sorry, economic inequality and poverty को reduce करने में। तो political equality भी लाई by giving equal voting rights to everybody. It provides suitable environment. जो भी लोग concerned हैं poor people पे, वो लोग भी pressure groups की तरह सामने उठ के आ सकते हैं। It supports the redistributive mechanism for transferring economic benefits on the basis of requirements of any society. They have a lot of schemes like Ladli scheme, where the money is given to the girl child. There are many schemes in which education is free, food is free, clothing is free. So they are doing a lot of things for poor people also. PDS system. It protects the right of every citizen without discrimination on the basis of economic status and ensuring social equality. तो fundamental rights are giving, given to everybody. वही वो झोपड़पट्टी वाला हो या वो अंबानी के खानदान का हो, सब, सबको मिला हुआ है। Now, what are the social outcomes for the same? What are the social outcomes? तो मेरा बच्चा, the social outcomes of a democracy should be accommodating social diversity and providing dignity and freedom to the citizens. Dignity and freedom to the citizens. लेकिन कई बार, कई बार लोगों को बहुत सारे लेवल पे बोलने नहीं दिया जाता है। डेमोक्रेसी में खुद में भी कोई इंटरनल यू नो डेमोक्रेसी नहीं होती है, आपस में ही वो लोअर लेवल को जानते तक नहीं होते हैं। तो बहुत सारे एफर्ट्स होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन अगर एज अ होल लोगों को बोला जाए तो हमारे देश में अकोमोडेशन मिली है regardless of their wealth, of their religion, of their caste, of their gender, gender, of their colour, किसी के भी रिगार्डलेस।
So how democracy accommodate social diversity, कैसे इनको अकोमोडेशन मिलती है मेरा बच्चा? So democracy develops competitive attitudes. Democracy develops a procedure to conduct competition among social classes, जिससे क्या होगा, the possibility of conflicts and social tensions reduce हो जाएंगी। Both the social, uh, forms will try to do better for the people to win that thing. बेटा मैं हमेशा बच्चों से पूछती हूँ which is better, a home tuition और अ ग्रुप ट्यूशन? तो बेटा अगर आप बहुत वीक है then home tuition is required, but there is no competition. आपको डांट पिट रही है अकेले में, आपको प्रेज मिल रहा है अकेले में। So there is no happiness, there is no sorrowness of that डांट और दैट प्रेज। अगर आपको उस डांट को और फील करना है, अगर आपको उस प्रेज को और चेरिश करना है, तो you need to study in group, right? Because वहाँ पे कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट होता है। तो सेम गोज है, democracy involves mechanisms to negotiate. कोई भी सोसाइटी के not can fully, uh, and permanently resolve conflict between different groups, लेकिन हम कुछ ऐसी चीजें कर सकते हैं जिससे वो कॉन्फ्लिक्ट दोबारा अराइज ना हो, राइट? कुछ कुछ ऐसी चीजें कर सकते हैं। Now what is here? World's wealth owned by the few. 2% लोग 50% इतना सा लेके बैठे हैं और 2% के पास इतना सारा वेल्थ है, ये दिखाया गया है। यानी कि unequal distribution of money, right? Clear? Everybody clear? I want thumbs ups in the comment section. Come on, thumbs up. Share कर दो जल्दी से इस सेशन को, लाइक कर दो यार अगर आपने अभी तक नहीं किया है। We teachers do hard work. Also मेरा बच्चा, मैं नवंबर की स्ट्रैटेजी लेके आ रही हूँ फर्स्ट नवंबर को, जिसमें अभी तक अगर आप अक्टूबर की स्ट्रैटेजी फॉलो नहीं कर रहे थे, जिसमें मेरे बच्चों ने इकोनॉमिक्स और civics कंप्लीट कर भी ली है, उस स्ट्रैटेजी के अकॉर्डिंग मेरा मोटिव ये था कि एटलीस्ट वो 10 बच्चों ने भी अगर पूरी कर ली हो तो मेरा मोटिव सफल हो गया। और 10 नहीं, कम से कम नहीं तो 100-150 बच्चे ऐसे हैं जो मुझे मैसेज कर चुके हैं कि ma'am we are done with the economics and civics. So I was very happy and now I am giving you target of completing your complete geography in the upcoming 10 days of November, 1st to 10th. I want your complete geography to be over. I have done with the resource and development, with the forest and wildlife, with the water resources on this channel. Agriculture का मुझे याद नहीं आ रहा है, बट स्टिल अगर नहीं भी किया होगा तो अब फटाफट से आपको इन 10 दिनों में मिलने वाले हैं 3 one shots, manufacturing, minerals and अगर एग्रीकल्चर नहीं होगा तो वो भी।
Coming 10 days we are doing complete geography from 1st to 10th of November. Okay, who are with me? Comments में मुझे ज़रूर लिखिएगा कि ma'am we are with you. Okay, let's move forward. Democracy, how democracy maintains dignity and freedom of citizens. Question आगे भी है ये वाला। Democracy stands much superior to any other form of government. Early, every individual wants to receive respect, और democracy वो respect provide करती है because of proper procedures and norms. The passion of respect and freedom are the basis of democracy. Democracies throughout the world have recognized and achieved this respect and freedom in various degrees, but it is not a simple matter to recognize that all individuals are equal. लेकिन तब भी हमारी सरकार ने equal, uh, you know, uh, opportunities दे के equality दिखाने की कोशिश की है. But the long struggles of women for created some sensitivity today that respect and equal treatment of women are necessary for democratic society. But women are not always treated with respect. कभी-कभी respect recognize की जाती है, लेकिन women के लिए वो थोड़ा struggle का कारण रहती है। In a non-democratic setup, the principle of individual freedom and dignity sometimes have no legal force. और कभी-कभी इसके लिए कोई legal force भी नहीं है इस particular problem को resolve करने के लिए। तो सिंपल सी बात है, dignity and freedom वो provide करती है, लेकिन कभी-कभी women को इस particular चीज़ के लिए struggle करना पड़ता है। Now, dignity and freedom of disadvantaged groups, यानी कि lower section. So democracy in India has strengthened the claims of disadvantaged and discriminated castes, basically SCs, STs, OBCs. There are still cases of caste-based inequalities and atrocities, but these lack the moral and legal foundation. It is the recognition that, देखो सिंपल सा है, आप अपने आप बना के भी लिख सकते हो। कास्ट इनइक्वालिटीज के बारे में आपने जेंडर, रिलीजन एंड कास्ट में भी पढ़ा है। One shot is available on this channel, वो आप देख सकते हो। One shot of gender, religion and caste. You can just search gender, religion and caste by Reema ma'am, R E E M A, Reema ma'am. कोई भी क्वेरी हो, you can connect with me on Instagram. My Insta handle is Reema Ashu Ghai. और अगर आप इंस्टाग्राम पे नहीं है तो आप मुझे मेल कर सकते हो Reema Ghai ninety five at the rate Gmail dot com. मैं मेल्स भी चेक करती हूँ और इंस्टाग्राम के डीएम्स भी। सो कास्ट बेस्ड इनइक्वालिटीज़ के बारे में आप लिख सकते हो अपने आप बना के भी कि अभी भी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें कास्ट के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन की जाती है, उनको सुपीरियर नहीं समझा जाता है बहुत केसेस में।
So this was your complete chapter of outcomes of democracy and we have done this chapter in 30 minutes. Yes, 30 मिनट में हमने ये चैप्टर खत्म कर लिया है। अब बात करते हैं अगले 15 मिनट में हम इसके एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करने वाले हैं। सबसे पहले एनसीईआरटी क्वेश्चंस मैं कह रही हूँ क्विक क्विक हो जाएंगे क्योंकि आपको इसकी एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। So NCERT question, how does democracy produce an accountable, responsive and legitimate government? Already explained. Accountable, responsible to the citizens, responsive, they have a responsibility to return to the demands of people, legitimate यानी कि लोगों की अपनी सरकार, अपनी government. What are the conditions under which democracies accommodate social diversity? तो क्या करते हैं बेटा जी वो? वो अकोमोडेट करते हैं by focusing on all the communities of the society. Also the majority and minority communities को भी इक्वल अटेंशन दी जाती है। डेमोक्रेसी मेजॉरिटी का रूल कभी नहीं होता है, वरना तो ये श्रीलंका वाला मेजॉरिटेरियनिज्म कहला जाता। डेमोक्रेटिक कंट्रीज में मेजॉरिटी और माइनॉरिटी इक्वल रख के नेशन की प्रोग्रेस और डेवलपमेंट करते हैं। It is equally important to understand that the rule of the majority is not expressed in the terms of religion or languages. Any person or group may become a majority in democracy. लेकिन डेमोक्रेसी उनको पूजती नहीं है कि ये मेजॉरिटी में तो आओ आओ तुम्हारी आरती उतारे, ऐसा नहीं होता है। ठीक है बच्चों, now give arguments to support or oppose the following assertions. Okay. Industrialized countries can afford democracy, but the poor need dictatorship to become rich. तो आपको बताना है कि industrialized countries can afford, बेटा there is no relationship between democracy and wealth of the nation. So the economic development of the nation is dependent upon the resources, the policies कि गवर्नमेंट कितना इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट कर सकती है। Dictatorship could have bought wealth in the nation. Countries like Nigeria would be having all rich people, which is not the case in reality. तो अगर डिक्टेटरशिप पैसा लेके आ रही होती तो नाइजीरिया में सभी लोग यू नो रिच होते, ऐसा तो नहीं है। लेकिन तो ये स्टेटमेंट इज फॉल्स। ठीक है, Democracy can't reduce inequality of incomes between different citizens. Yes बेटा, डेमोक्रेसी नहीं रिड्यूस कर सकती है इनइक्वालिटीज, क्योंकि बहुत सारे ऐसे डिफरेंट प्रोफेशंस हैं ऑफ इनकम है जहां डेमोक्रेसी नहीं घुस सकती है, सरकार नहीं घुस सकती है। People have the right to vote and can access fundamental rights, but income is self-generated. यहाँ पे सर भाई ए-, एक बात बताओ, अगर मैं 5 लाख रुपए महीना कमा रही हूँ और मैं मेहनत कर रही हूँ उसके लिए, तो सरकार आके ये थोड़ी बोलेगी नहीं नहीं वो 50,000 कमा रहा है तो उसको दे दे कुछ, ऐसा तो नहीं होगा। ये सेल्फ जनरेटेड चीज़ है, तो डेमोक्रेसी इसमें कुछ भी इन्वॉल्वमेंट नहीं ले सकती है।
The government in poor countries should spend less on poverty reduction, health, education and spend more on industries and infrastructure. देखिए ये स्टेटमेंट बिल्कुल अनट्रू है, फॉल्स है, क्योंकि किसी भी कंट्री के लिए रिसोर्सेज होने बहुत ज़रूरी हैं और सरकार की ये ड्यूटी बनती है to you know invest in these factors, education, health, etcetera etcetera. In a democracy सब सिटीजन्स हैव वन वोट, जिसका मतलब होता है there is an absence of any domination and conflict. तो हाँ बेटा ये पार्टली ट्रू है, डेमोक्रेसी ऑफर करती है one vote to each of its citizen. However it is not a foolproof system that does not invite any conflict. ऐसा नहीं है लेकिन वहां पे लड़ाइयां नहीं होती। Take the example of India where which has diverse diaspora, the social divisions in the society are reflected in the form of riots, protests, strikes, जो हमने कम्युनलिज्म कॉन्सेप्ट में पढ़ा था, याद है? रिलीजियस के बेसिस पे डिफरेंसेस हो जाना और लड़ाइयाँ अराइज करना, तो ये तो होता है। चैलेंजेस बताने हैं डेमोक्रेसी में, ऑल्सो पॉलिसीज ऑफ इंस्टीट्यूशन, ये तो बकवास का क्वेश्चन है यार। A large number of farmers are committing suicide in different states of India. Yes, beta, farmers in village grow crops on a small piece of land and if the weather condition do not stay stable, तो फार्मर को सफर करना पड़ता है लॉस से। अब इस लॉस के लिए, इस पर्टिकुलर चीज़ों के लिए वो लोन लेते हैं, उस लोन को रीपे ना करने की वजह से उसका जो इंटरेस्ट रेट है वो बढ़ता चला जाता है। इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से ये लोग बहुत ज़्यादा डेट ट्रैप में आ जाते हैं और ये फिर सुसाइड भी कर लेते हैं। Following allegations of killing of 3 civilians in Gandwara in a fake counter by Jammu and Kashmir police, an inquiry has been ordered. Nothing, ये बिल्कुल भी important नहीं है। ये आपके, अ, वो है MCQs. In the context of democracy, which of the following ideas is correct? Democracy have successfully eliminated. So the idea of political inequality they have eliminated. Uh, democracies need to ensure free and fair elections, dignity of the individual, majority rule या equal treatment of the law, majority rule. Studies on political and social inequalities in democracy shows that inequalities अभी भी exist करती हैं हमारी सरकार में। ये आपके होमवर्क क्वेश्चंस हैं। होमवर्क मतलब अभी यू आर डूइंग, अभी अभी जल्दी से कमेंट सेक्शन, लाइव चैट में नहीं करेंगे please, because this is a recorded session, मैं नहीं देख पाऊंगी आप लोगों के आंसर्स, प्लीज मेरे बच्चों कमेंट्स में। Democracy can lead to what? A B C या डी, जल्दी से लिख दो फटाफट से, मैं हट रही हूँ, फटाफट से लिख दो इसका आंसर। जिसका भी आंसर सही होगा मैं पिन करूंगी उसका कमेंट। नेक्स्ट असर्शन दिया हुआ है democracy is a legitimate government, regular free and fair elections जो हैं वो यहाँ पे स्पिरिट ऑफ डेमोक्रेसी मेंटेन करके रखते हैं।
Third, rule of law is the feature of which form of government? Democracy, monarchy, dictatorship या aristocracy? Very very easy, very very easy, easy peasy. Fourth, which of the following countries is the perfect example of accommodation of social diversity? कौन सा है accommodation of social diversity? Okay, which of these do not hold true for non-democratic regimes? Non-democratic के लिए क्या ट्रू नहीं है? फॉल्स स्टेटमेंट बतानी है। Okay, I want your all the 5 answer in the comment section and I'll pin and give heart from the idea of science and fun to you अगर आपका आंसर सही होता है तो। Now all the upcoming slides are of previous year questions. I'll be discussing only the question answers. आपको PPT मिल जाएगी and you have to study क्योंकि सारा कुछ कवर करवा दिया है। डेमोक्रेसी कैसे accountable, responsive and legitimate government चलाती है। बेटा आप, मैं आपको सजेस्ट करूंगी PYQs क्वेश्चन जरूर कर लेना इस PPT से, नोट डाउन कर लेना, जरूर कर लेना। मैं अभी हट जाती हूँ, हर एक का स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि PPT डाउनलोड कर ले में कई बच्चे आलस कर जाते हैं। Very very important, I am telling you from my experience, very important. Second, देखिए क्वेश्चन कैसा आता है कि कंप्लेंट्स अगर हम करते हैं डेमोक्रेसी में तो वो एक टेस्टमनी कहलाती है। बेटा जी सरकार, अगर आप सरकार को कोई कंप्लेंट करते हो तो उसके लिए वो टेस्टिमनी है। यानी कि इसका एक आगे एक और सवाल है कि डेमोक्रेसी के टेस्ट कभी भी ओवर नहीं होते, एग्जाम, एग्जामिनेशन कभी ओवर नहीं होता। सेम आंसर है बेटा दोनों का कि डेमोक्रेसी जो है उनके लिए लोगों की एक्सपेक्टेशंस बढ़ती ही चली जाती हैं, because we human beings are greedy person. हमारी एक्सपेक्टेशन हमेशा ऐसे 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 राइज ही करती रहती है। वही सारा यहाँ पे लिखा है कि लोगों को बेसिकली डेमोक्रेसी से बहुत एक्सपेक्टेशंस होती हैं। ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है, इसमें डिफरेंस आपको लिखना होगा। बहुत ईजी है डेमोक्रेटिक एंड नॉन डेमोक्रेटिक में, बचपन में किया हुआ है, 9th क्लास में भी किया हुआ है, तो आप ये करेंगे। What, why is democracy considered superior बाकी सारी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से? सारी बातें लिखनी है, रिस्पेक्ट देती है, फ्रीडम देती है, uh, यू नो इक्वल ट्रीटमेंट देती है और राइट प्रोवाइड करती है फंडामेंटल सीट्स वगैरह के बारे में। Democracy is based on the idea of deliberation and negotiation. I already told you ये क्वेश्चन आ सकता है, तो ये रहा वो क्वेश्चन कि इसके डिसीजंस एक्सेप्टेबल होते हैं, काफ़ी ज़्यादा डिस्कशंस होते हैं, काफ़ी प्रोसीजर्स, नॉर्म्स सब पे डिपेंड करता है ये चीज़। 5 features of democracy, very easy. अपने यू नो, uh, इक्वालिटी प्रमोट करता है, डिग्निटी इनहेंस करता है, क्वालिटी ऑफ डिसीजन मेकिंग अच्छा करता है, कॉन्फ्लिक्ट्स को सॉल्व करता है, मिस्टेक्स को क्लियर आउट करेक्ट करता है, लेजिटिमेट गवर्नमेंट है, इक्वल स्टेटस एंड रिस्पेक्ट देता है, ट्रांसपेरेंसी देता है, सोशल जस्टिस प्रोवाइड करता है एंड लोगों की ओपिनियन को वैल्यू भी करता है। तो ये सारी इसकी अच्छाइयां हैं मेरे बच्चों। ये अकोमोडेट करता है सोशल डाइवर्सिटी, अभी अभी हमने ये पढ़ा था। इकोनॉमिक ग्रोथ रेट जो है वो डिक्टेटरशिप में बेटर है, तो यहाँ आपको यही बताना है, यहाँ पे डिसीजंस बहुत जल्दी लिए जाते हैं, इसीलिए यहाँ पे थोड़ा सा फास्टर रेट ऑफ डेवलपमेंट होता है। Fair expectation of democracy should produce a harmonious social life. ये आपके फर्स्ट एमसीक्यू का आंसर भी था कि हार्मनी मेंटेन करके रखता है, क्योंकि अगेन सारे फीचर्स आ जाएंगे कि सभी लोगों को रिस्पेक्ट करना, उनको फ्रीडम प्रोवाइड करना। How does democracy produce dignity and freedom? Most distinctive feature about democracy is examination never gets over. Same answer of testimony वाला question, same answer, same to same, कि एक टेस्ट खत्म होता है दूसरा आ जाता है। कैसे डेमोक्रेसी फंक्शन करनी है वो लोगों को दिखाना पड़ता है, सारी कंप्लेंट्स वगैरह है वो आपको एज अ झेलनी पड़ती है। So this was your complete chapter of outcomes of democracy from myself, Reema Ghai. ये पूरा चैप्टर आपका खत्म होता है with NCERT questions, with PY question, with multiple choice question, with picture based question, सब कुछ कवर्ड है एक ही लेक्चर में। वाओ, है ना भाई? तो अगर आपको ये लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो please like, comment and share कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने नहीं किया है। ऑल्सो बेटा, we are soon starting with a revision series in our paid batches, तो अगर आपने अभी तक नहीं लिया है, फास्ट ट्रैक बैचेस लॉन्च हो गए हैं, वो आप हमारी ऐप पे पूरी डिस्क्रिप्शन ले सकते हैं, पूरी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, और हमारे कमेंट सेक्शन में भी यानी कि डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी सब कुछ दिया हुआ है, वहाँ से आप देख सकते हैं। वहाँ पे हम लोगों ने ऑलमोस्ट पूरा सिलेबस 4 नवंबर तक खत्म कर देना है, उसके बाद से cycle number 2 of all the syllabus is going to start, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा बैच science and fun से। बाकी यूट्यूब पे तो हम पढ़ाते ही रहेंगे मेरे बच्चों आपको दिल और दिमाग से हमेशा हमेशा। तो see you all in the next lecture and strategy miss नहीं करनी है नवंबर की। See you all, bye bye, पढ़ते रहना है।